सुब्रत रॉय ने 1978 में गोरकपुर में एक छोटी से ओफिस में सहारा समूल की नीव रखी। इंडस्ट्रियल एरिया में कपड़े और पंखे की फैक्टरी शुरू की। रॉय के नित्रित्व में सहारा ने कई अन्यव्यवसायों में विस्तार किया। सहारा श्री सुब्रत रॉय का शून्य से लेकर शिखर तक का सफर काफी रोचक है। उन्होंने सुब्रत राय से सहारा श्री सुब्रत रॉय बनने तक जीवन में काफी उतार चड़ाव देखे। करियर की शुरुआत गोरकपुर में नमकीन स्नैक्स बेचने से की। अपनी लैंब्रेटा पर जया प्रोडक्ट के नाम से स्नैक्स बेचते। 1978 में गोरकपुर में एक छोटी से ओफिस में सहारा समूल की नीव रखी। इंडस्ट्रियल एरिया में कपड़े और पंखे की फैक्टरी शुरू की। रॉय के नित्रित्व में सहारा ने कई व्यवसायों में विस्तार कि वर्ष 1983 माइनस 83 में कारोबारी मित्र इसके नाथ ने अलग होकर राप्ती फाइनेंस बना ली। इसी साल सुबरत राय ने लखनव में कमपणी का मुख्याले खोला। रॉय का सामराज्य फाइनेंस, रियल इस्टेट, मीडिया और हॉस्पिटलिटी से लेकर अन्य सेक्टर में फेला। काम्याभी के शिखर पर पहुँचने के बाद भी कभी पुराना समय नहीं भूले। गोरकपुर में एक कार्यक्रम के दोरान उन्होंने जीवन के तमाम अनुभव सार्वजनिक किये थे। 18 अप्रल 2013 को गोरकपुर क्लब में आयो जित सम्मान समारोह में सुबर यही से की। शहर के कनक हरी अग्रवाल बताते हैं कि उस कार्यक्रम में वह भी शामिल थे। सहारा श्री ने कहा था कि स्कूटर से घूमने और नॉन बेकिंग की शुरुआत यही से की। एक कमरे के दफ्तर से शुरू किया कारोबार ऐसे पहुँचे लखनाउ। सिनिमा रोड्स थित कार्याले के एक कमरे से दो कुर्सी और एक स्कूटर के साथ उन्होंने दो लाग करोर रुके तक का सफर तै किया। थोड़ी पूंजी हुई तो 1978 में इंडस्ट्रियल एरिया में कपड़े और पंखे की फैक्टरी शुरू की। इस दोरान लेंब्रेट स्कूटर से पंखा और अन्य उत्पादों को बेचा करते थे। दुकानों पर पंखा पहुँचाने के साथ ही वल दुकानदारों को स्माल सेविंग के बारे में जागरूप करते थे। बैंकिंग की जरूरतों के साथ रोजगार के अफसर के बीच सहारा का गोल्दन की होकर राप्ती फाइनेंस बना ली। इसी साल सुबरत राय ने लखनव में कमपनी का मुख्याले खोला। धाटे का सौधा बना ये कदम। सहारा समूर ने एरलाइन्स कमपनी भी खोली थी। जिसके बेरे में कई जहाज थे। हाला कि यह कारोबार सुबरत राय को रास नही गया। हाला कि मुंबई में उनका सहारा स्टार होटल बनाने का फैसला सही साबित हुआ। से लेकर कई बड़े नेताओं से थी करीबी रिष्टे। सुबरत राय का करीब चार दशक का कारोबारी सफर सफलता की बुलंदियों को छूने वाला साबित हुआ। लखनव की सहारा शहर में राजनेताओं, फिल्म कलाकार और क्रिकेटोस का लगने वाला जमावरा इसका गवाह बन चुका है। सपा की संस्थापक मुलायम सिंध यादव से उनके करीबी रिष्टे जग जहिर थे तो भाजपा और कॉंग्रेस की तमाम बड़े नेता उनके मुरीद थे। चिटफंड से सिनिमा तक में आजमाया हाथ। साल 1978 में एक स्कूटर और 42 निवेशकों के साथ शुरू हुई चिटफंड कमपनी से सहारा धीरे धीरे देश के तमाम उद्योगों में जगह बना ली। रियल स्टेट, टालीकॉम, टूरिजम, एरलाइन, सिनिमा, हिल, बैंकिंग और मीडिया जैसिक शेत्रों में सुब्रत रॉय सहारा ने हाथ आजमाया। उनकी कमपनी ने न्यू यू यॉक, लंदन में भी अपने पैपसारे। एक दौर ऐसा था जब प्रतिश्थित टाइम मैकजीन ने सहारा ग्रूप को भारत में रेलवे के बाद सबसे ज्यादा रोजगार देने वाली कमपनी का तमगा दिया। था, सुब्रत रॉय सहारा अपनी कमपनी को एक परिवार कहते हैं और खुद को इसका अभिभावक बताते थे। नेता से लेकर अभिनेता तक कातते थे चक्कर। कुछ साल पहले तक वे भारत के चुनिंदा उद्योग पतियों में गिने जाते थे। सहारा श्री के नाम से मशहूर सुब्रत रॉय सहारा की पैठ हरक शेत्र में थी, फिर उनके सामने क्या नेता और क्या अभिनेता, तमाम लोग उनके चकर कातते थे। भारत सुब्रत राय बड़े उत्साह से भारत पर्व कार्यक्रम आयोजित करते थे। उनके दोनों बेटों की शादी लखनव में शाही अंदाज में हुई थी, जिसमें देश-विदेश से मशहूर हस्तियों को आमंत्रत किया गया था। इस शादी में खर्च की चर्चा सालों त काम भी सहारा समूह ने किया था।